Hello friends, Seema boutique YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से एक नए Neck Design की वीडियो लेकर आई हूँ। तो देखिए, इसको बनाना शुरू करते हैं। यह हमारी कुर्ती है जिसका तीरा तेरह इंच है, ये ऐसे डबल फोल्ड में है। अब मैंने ये फ्यूज़ पेपर लिया है, तो देखिए जिसकी चौड़ाई बारह इंच है और लंबाई चौदह इंच है, इसको भी मैंने फोल्ड कर रखा है। तो देखिए, इसके ऊपर हम ढाई इंच पर मार्क करेंगे और यहाँ से एक इंच छोड़कर हम मार्क करेंगे और इस साइड से हम एक इंच पर मार्किंग करेंगे। अब इन दोनों मार्किंग को हम मिला देंगे। तो देखिए, हमने इसे मिला दिया है। अब यहाँ पर हम चार इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर हम सवा इंच पर निशान लगाएंगे और देखिए इसे हम इस टाइप से मिला देंगे। अब इस निशान के साथ साथ हम एक एक इंच पर निशान और लगाएंगे। और इसे भी हम मिला लेंगे। अब इसे हम कटिंग करेंगे। अब यहाँ से हम कट करेंगे तो देखिए इस टाइप से हमारे नेक की कटिंग हो जाएगी। तो देखिए हमारे नेक की कटिंग हो गई है। अब हम इसे फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। तो मैंने इसे पेस्ट कर लिया है। अब हमने अपनी कुर्ती ली है जिसके ऊपर हम पहले इस टाइप की लेस लगा लेंगे। तो देखिए हमारे नेक की लंबाई तेरह इंच रहेगी, तो हमने तेरह तेरह इंच की लेस लगा लेनी है। ये आप अपने हिसाब से कुर्ती के ऊपर दो भी लगा सकते हैं और चार भी लगा सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे आप लगा लेना। तो देखिए इसे हमें नेक बनाने से पहले ही लगा लेना है ताकि ये हमारे नेक के अंदर चली जाए और अच्छे से अटैच हो जाए। ऐसे मैंने तेरह इंच की लेस का पीस लिया है और इसे लगा लिया है। तो देखिए जो हमारा नेक का मिड पॉइंट था उसे हमने तीन इंच की दूरी पर लेस लगाई है। ऐसे ही हमने दूसरी साइड लगा ली है। अब हमने जो हमारा नेक था उसको देखिए हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जो ये Neck Design है ये हमारे किसी व्यूअर ने हमें पिक सेंड की थी कि आप इस टाइप का नेक बना के बता दें, तो हमने ये नेक की वीडियो बना दी है। यदि आपको भी किसी विशेष टाइप की डिज़ाइन की वीडियो देखनी है तो आप हमें कमेंट करके बता दें, हम उस पर भी वीडियो लाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो देखिए ऐसे हमने इसे फैब्रिक के साथ अटैच कर लिया है। अब इसे हम अपनी कुर्ती के बीच में ऐसे रखेंगे और फिर ऐसे सिलाई लगा देंगे।
देखिए पैटर्न को हमने कुर्ती पर अच्छे से एडजस्ट करके और पिन लगा ली है ताकि हमारा पैटर्न इधर उधर नहीं हो। और अब हम इसके ऊपर सिलाई लगा रहे हैं। तो देखिए जो हमारा नेक रेडी होगा उसकी लेंथ तेरह इंच होगी। यदि आपने इससे ज़्यादा रखनी है तो आप नेक की लेंथ उतनी कट कर लें। आप तेरह या चौदह से ज़्यादा तो कट नहीं करेंगे क्योंकि इससे ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, नीचे चला जाएगा नेक। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा चौदह इंच कट कर सकते हैं, वरना आपकी हाइट कम है तो आप बारह इंच ही रखें, उसमें अच्छा रहेगा। अब हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कटिंग कर लेंगे। ऐसे कटिंग करके दोनों कोनों में भी कट के निशान लगा लेंगे और यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कटिंग कर देंगे। अब हम इसे ऐसे पलट कर इसके ऊपर प्रेस कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे पलट लिया है और इसके ऊपर प्रेस भी कर दी है। अब मैंने एक तीन इंच चौड़ी पट्टी ली है, जिसके ऊपर देखिए हमने लेस लगा रखी है एक साइड में और इसकी लंबाई तैंतीस इंच है। तो देखिए इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और एक साइड से हम सिलाई लगा लेंगे। देखिए फ्रेंड, ये हमारी कॉलर रहेगी। इसमें आप अपने नेक का अच्छे से मेजरमेंट लेकर उसके हिसाब से इसकी लंबाई रखें। लंबाई को आपने शुरू में थोड़ा ज़्यादा ही रखना है। यदि आपको लूज है तो फिर आप उसको एक बार उधेड़ कर और फिर दोबारा से सिलाई लगा सकते हैं। यदि आपने छोटी कट कर ली तो फिर बाद में इसका कोई ऑप्शन नहीं है। तो आपने इस पट्टी को पहले लंबा रखना है और फिर आपने नेक के मेजरमेंट के हिसाब से कट कर लेना है। तो देखिए मैंने इसे तैंतीस इंच रखा है। यहाँ रख कर ऐसे हम सिलाई लगा लेंगे। देखिए हम यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करेंगे और अच्छे से पक्का करके हम सिलाई लगाएंगे। ऐसे हमने सिलाई बिल्कुल किनारे के साथ साथ लगानी है। फिर इसको भी दूसरी पट्टी को भी हम एडजस्ट करते हुए देखिए ऐसे बिल्कुल हमने अच्छे से सेट कर लेना है और फिर हमने सिलाई लगानी है। ऐसे सिलाई लगाकर यहाँ पर अच्छे से पक्का कर लेंगे। तो देखिए ऐसे हमारी कॉलर अटैच हो गई है।
अब हम अपने नेक के बीच में एक पट्टी लगाएंगे, तो उसके लिए मैंने पहले ही पट्टी के ऊपर सिलाई लगा ली है और इसके ऊपर फ्यूज पेपर पेस्ट कर लिया है। इसको एक साइड से हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब इसे हम अपने नेक के बीच में लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड, जितना नेक डीप आपने रखना है उतना रख लीजिए और जो नीचे है उसके ऊपर हम पट्टी लगा देंगे। तो देखिए किसी को डीप नेक पसंद होते हैं और किसी को नहीं, तो आपको जितना नेक डीप रखना है उतना रख लें और बाकी पर ऐसे एक पट्टी लगा दें। देखिए इसे भी फिर हम अच्छे से पक्का करके लगा देंगे। देखिए ऐसे लगाने के बाद जो बैक साइड का एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कटिंग करके अलग कर देंगे। अब हम इसके ऊपर मोती लगाएंगे। तो देखिए हमने इसी कलर के मोती लिए हैं जिस कलर की हमारी लेस है, और इसे हम सुई धागे की हेल्प से एक एक करके यहाँ लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको हमारे Neck Design कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि हम नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। हम इस चैनल पर ऐसे ही नई नई वीडियो लाते रहते हैं। यदि आपको भी किसी विशेष टाइप के डिज़ाइन की वीडियो देखनी है तो आप हमें कमेंट करके बता दें, हम उस पर भी वीडियो लाने की पूरी कोशिश करेंगे। देखिए फ्रेंड, ये Neck Design आजकल बहुत चला हुआ है और पहनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत सुंदर लगेगा। अंत में हम आपको दिखाएंगे भी कि ये पहनने पर कैसा लगता है। देखिए एक साइड से हम इस टाइप से मोती लगा देंगे। तो देखिए हमने एक साइड से मोती लगा दिए हैं, अब हम दूसरी साइड से भी लगाएंगे। तो अब हमने दोनों साइड से मोती लगा दिए हैं। तो फ्रेंड्स, आपने वीडियो को एंड तक देखा, इसके लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।